तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी से बात करने वाले हैं खेसारी लाल यादव की पत्नी चंदा देवी के बारे में। जी हाँ, क्योंकि आप सभी खेसारी की पत्नी चंदा को तो ज़रूर देखते होंगे, क्योंकि खेसारी कभी अपनी पत्नी को दुनिया से नहीं छिपाए हैं, जैसे कि बाकी सुपरस्टार करते हैं। लेकिन क्या आप सभी जानते हैं कि अभी खेसारी की पत्नी चंदा कितनी बदल चुकी है और हम आप सभी को उन्हीं से मिलवाने वाले हैं, क्योंकि अक्सर लोग खेसारी की पत्नी चंदा का मज़ाक बनाते हैं और बोलते हैं कि चंदा के आगे तो काजल कितनी खूबसूरत है, खेसारी को काजल से ही शादी कर लेनी चाहिए। लेकिन क्या आप सभी अभी वाली चंदा को देखे हैं, उनको देखकर चौंक जाएँगे। जी हाँ, क्योंकि चंदा इतनी खूबसूरत हो गई है और चंदा ने अपने आप को इतना बदल दिया है कि उनके आगे काजल राघवानी भी फेल हो गई हैं। तो अगर आप सब भी बदली हुई चंदा को देखना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। और हम वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारा वीडियो देखने के बाद शेयर करना ना भूलें। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और आप सभी को हम अभी की चंदा से मिलवा देते हैं और दिखा देते हैं कि कैसे चंदा अपने आप को बदल दी हैं। तो जैसा कि आप सब भी जानते हैं कि जब खेसारी की शादी चंदा से हुई थी तब खेसारी के पास कुछ भी नहीं था और चंदा अच्छे घर से थी। और जब चंदा अपने ससुराल में आई थी तब उनको बहुत तकलीफ हुई थी, लेकिन चंदा भी कभी भी शिकायत नहीं की, बल्कि एक साड़ी में वो छह महीने निकाल देती थी, ऐसा खुद खेसारी का कहना है। इन सभी वजहों से चंदा को बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ा था, पर चंदा कभी हार नहीं मानी और खेसारी को आगे बढ़ने में सपोर्ट करती रही। तो वहीं उस वक्त चंदा बहुत अलग दिखती थी, जिस वजह से उनका बहुत मजाक भी बनाया जा चुका है। जी हाँ, कहा जाता था कि एक सुपरस्टार की पत्नी के कितनी गंवारों की तरह रहती है, लेकिन अब चंदा अपने आप को इतना बदल दी है कि आप उनको देखते ही चौंक जाएंगे। जी हाँ, अभी चंदा अपनी खूबसूरती से काजल को भी फेल कर देती हैं, जैसा कि आप सभी देख ही रहे होंगे। और अभी चंदा काफी मॉडर्न भी हो गई है, हर तरह के कपड़े पहनते हैं, यहाँ तक कि चंदा काफी अच्छा गाड़ी भी चलाती हैं। और आप सभी पहले की चंदा को और अभी की चंदा को देख ही रहे होंगे, दोनों में कितना फर्क है। तो अब आप सभी को अभी चंदा का ये बदलाव कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और आपको खेसारी की पत्नी कैसी लगती है ये भी जरूर बताइएगा। धन्यवाद।